एक वॉट्सएप ग्रुप में आपत्तिजनक वीडियो डालने का मामला सामने आया है, जिस ग्रुप में कई राजनीतिक पार्टियों के नेता और प्रशासनिक अधिकारी भी सदस्य हैं। इस पूरे मामले की शिकायत हरियाणा प्रदेश महिला कांग्रेस की प्रवक्ता रंजीता मेहता ने पंचकुला पुलिस से की। उन्हीं से इस पूरे मामले पर बात की हमारे सहयोगी अनिल कुमार ने।
हरियाणा प्रदेश महिला कांग्रेस की प्रवक्ता रंजीता मेहता ने पुलिस को शिकायत दी है। वो शिकायत क्या है, इस समय मेरे साथ हैं हरियाणा प्रदेश महिला कांग्रेस की प्रवक्ता रंजीता मेहता। इनसे जानते हैं कि पुलिस को उन्होंने क्या शिकायत दी है।
देखिए, कल उनतीस अगस्त को रात को 12 बजे के करीब एक पंचकूला मंथन ग्रुप के नाम पर व्हाट्सएप का ग्रुप बना हुआ है, जिसके अंदर 250 से ज़्यादा मेंबर्स हैं और ज़्यादातर इसमें महिलाएँ जो हैं वो मेंबर हैं और ग्रुप एडमिन भी एक महिला ही है। और आपको जानकर हैरानी होगी कि रात को 12 बजे के करीब भाजपा के जो स्थानीय विधायक हैं ज्ञानचंद गुप्ता जी, उनका जो रियल भांजा है अमित गुप्ता, जो कि ना केवल उनका भांजा है बल्कि उनके पीए के रूप में भी काम करता है और साथ ही साथ युवा मोर्चा का वो उपाध्यक्ष है और उसके साथ साथ बॉक्सिंग हरियाणा एसोसिएशन का पंचकूला इकाई का उसको जनरल सेक्रेटरी भी बनाया गया है। तो इस गणमान्य व्यक्ति ने तिरसठ जो है अश्लील वीडियोस 12 बजे से लेकर पूरा एक घंटा तक लगातार ये इंसान डालता रहा और उसके बाद सुबह जब सब लोगों ने आपत्ति जताई और इस तरह की वीडियोस देखी, ना केवल नारी अस्मिता जो है वो शर्मसार हुई, हम सब लोग मतलब बौखला गए और हैरान हो गए कि इस तरीके का गंदा मटेरियल कौन इसके अंदर डाल रहा है। और उसके बावजूद भी इस बेशर्मी की हद देखिए, उस वीडियोस को डिलीट नहीं किया गया, अभी भी वो वीडियोस उस ग्रुप के अंदर ही हैं और एक एक करके महिलाएँ उस ग्रुप को छोड़ रही हैं। तो हम यही जानना चाहते हैं कि जो भाजपा की गंदी मानसिकता है, क्या इस तरीके के लोगों को भाजपा में शामिल किया जाता है और संरक्षण दिया जाता है? सुबह से हम डीसीपी साहब के, डीसी साहब के सब लोगों के चक्कर लगा रहे हैं, एसीपी नूपुर के पास अपनी कंप्लेंट दर्ज करवा के आए हैं, पर अभी तक हमें एफआईआर की कॉपी नहीं दी गई है। इससे साफ नज़र आता है कहीं ना कहीं भाजपा और उनका पूरा मंत्रिमंडल जो है इनको बचाने में लगा हुआ है। इस ग्रुप के अंदर ना केवल महिलाएँ जुड़ी हुई हैं बल्कि बहुत सारे गणमान्य व्यक्ति भी इस ग्रुप के अंदर जुड़े हुए हैं, जैसे कि भाजपा के खुद के जो प्रवक्ता जवाहर यादव हैं इस ग्रुप के मेंबर हैं, अमित आर्य इस ग्रुप के मेंबर हैं, इनके ऑल इंडिया के इंचार्ज सूरजपाल अम्मू जी इस ग्रुप के मेंबर हैं और उसके अलावा प्रशासनिक अधिकारी भी बहुत सारे इस ग्रुप में मेंबर हैं, चाहे वो जगदीप डांडा जी हैं और चाहे वो और अपने आशुतोष एसडीएम हैं, बहुत लोग हैं जो इस ग्रुप में मेंबर हैं। तो मैं ये जानना चाहती हूँ कि क्या प्रशासन अंधा है और उनको इन चीज़ें दिखाई नहीं देती? क्या उन्होंने इन वीडियोस को नहीं देखा? मैं ये जानना चाहती हूँ कि क्या गुप्ता जी की अगर बेटी या उनकी बहन भी इस ग्रुप की मेंबर होती तो क्या इस चीज़ को टॉलरेट किया जाता? तो कहीं ना कहीं भाजपा का दोहरा चेहरा और चरित्र जो है वो जनता के सामने आ रहा है कि अपनी बेटियों के लिए जहाँ सुरक्षा की बात करते हैं, जहाँ पे हरियाणा की बेटियों की सुरक्षा की बात करते हैं, नारी अस्मिता की बात करते हैं, क्या हम नारा हरियाणा की बेटियाँ नहीं हैं या हमारी कोई इज्जत नहीं है? हमारे खुद के स्वयं भाई भी इस ग्रुप के मेंबर हैं, हमारे पति भी इस ग्रुप के मेंबर हैं। आप ये बता दीजिए, इतनी अश्लील वीडियोस देखकर कौन सी नारी जो है जिसका शर्म से सर नहीं झुकेगा और किस तरीके से वो पब्लिक फेस कर सकती है?
मेहता जी, ए, आपने जो पुलिस को शिकायत दी है तो पुलिस ने अभी तक मामला दर्ज किया है या नहीं किया है? अगर पुलिस मामला दर्ज नहीं करती तो हरियाणा प्रदेश महिला कांग्रेस का अगला कदम क्या होगा?
देखिए, हमने सुबह से लगातार इसको फॉलोअप करते हुए हमने डीसीपी साहब को इसके बारे में बताया था। आज स्वयं सीएम साहब भी पंचकूला के अंदर ही हैं और उन्होंने एक प्रोग्राम सेक्टर चौदह के किसान भवन में रखा हुआ था। वहाँ पे भी हमने उनसे मिलने की कोशिश की, पर कहीं ना कहीं पुलिस ने इसके चल, डर के चलते कि हम वहाँ पे उनसे सवाल ना करें और पहली बार की तरह हमारे ऊपर एफआईआर दर्ज ना हो जाए, जैसे कि युवा ने इनसे सवाल पूछे थे, तो हमें उनसे मिलने नहीं दिया गया। और डीसीपी साहब ने यह आश्वासन देकर कि आपको अभी साइबर क्राइम के उसके अंदर भेजेंगे, आपकी पूरी रिपोर्ट दर्ज की जाएगी और आपकी एफआईआर भी दर्ज होगी। पर सब ढकोसले हैं, अभी तक आप सब आपके सामने है, सात साढ़े सात बज चुके हैं, अभी तक हमें एफआईआर की कॉपी नहीं मिली है। इससे साफ नज़र आता है कि इनकी मंशा जो है वो अपने भांजे को बचाने के लिए है। और आप ये देखिए, जो ये ग्रुप वॉट्सएप ग्रुप बना हुआ है, इसके अंदर जितनी वीडियोस डली हुई हैं, क्या एक आम महिला, एक आम नारी, आम माँ, एक आम बेटी, क्या इस तरीके की वीडियोस देखने के बाद वो पब्लिक फेस कर सकती है? और इतना कुछ होने के बावजूद भी अगर कार्रवाई नहीं होती है तो इससे साफ नज़र आता है कि भाजपा कहीं ना कहीं कभी बाप जो है अपने बेटे को बचाता है, जैसे सुभाष बराला जी अपने विकास बराला के केस में उनको बचा रहे थे, और अब विधायक ज्ञानचंद गुप्ता जी हैं वो अपने भांजे को बचा रहे हैं। और जब भी इनके विधायकों का नाम भी बीच में आता है तो पूरा मंत्रिमंडल उनको बचाने में लग जाता है। तो कहीं ना कहीं साफ नज़र आ रहा है कि जो भाजपा है, नारियों से, उनकी अस्मिता से उनका दूर दूर तक कोई नाता नहीं है।
मेहता जी, मैंने आपसे प्रश्न किया है कि अगर पुलिस कार्रवाई नहीं करती तो हरियाणा प्रदेश महिला कांग्रेस का अगला कदम क्या होगा?
देखिए, हम चुप नहीं बैठेंगे। और जहाँ तक नारी अस्मिता की बात होती है, जहाँ हमारी खुद की गरिमा को ठेस लगी है, हम इसको लेकर कल सुबह तक अगर हमें कॉपी नहीं मिलती है, हम पुलिस प्रशासन का घेराव भी करेंगे, हम डीसी ऑफिस का भी घेराव करेंगे, हम गुप्ता जी के घर का घेराव भी करेंगे। और नैतिकता के हिसाब से तो इस मामा जी को भी अपनी पद से इस्तीफ़ा देना होगा। आप ये देखिए कि इतिहास में जब कभी भी किसी मंत्री के बेटे के ऊपर इल्ज़ाम आया है या उसके भांजे के ऊपर इल्ज़ाम आया है, बड़े-बड़े पदों पर रहने के बावजूद उन्होंने नैतिकता के हिसाब से इस्तीफ़ा दिया है। पर भाजपा के मंत्रियों और भाजपा के नेताओं को कुर्सी से इतना प्यार है कि ये इतने बेशर्म है कि इसके हिसाब से ना इनको शर्म आती है और ना ये इस्तीफ़ा देते हैं। हम इस्तीफ़े की मांग भी करेंगे, इनके पुतले भी फूकेंगे और जब तक हमारी आवाज़ सुनी नहीं जाती, इस आवाज़ को हम उठाते रहेंगे।
ये थी मेरे साथ हरियाणा प्रदेश महिला कांग्रेस की प्रवक्ता रंजीता मेहता। इन्होंने आरोप लगाया है कि एक व्हाट्सएप ग्रुप पर पंचकूला विधायक के रिश्तेदार ने अश्लील वीडियो अपलोड की है, जिस पर आपत्ति जताते हुए उन्होंने पुलिस को शिकायत की है। उन्होंने ये भी बताया कि ये व्हाट्सएप ग्रुप में वो भी मेंबर हैं, इसके साथ साथ भाजपा के कई नेता और प्रशासनिक अधिकारी भी सदस्य हैं।
इन्होंने ये भी स्पष्ट कर दिया कि अगर अब इस मामले में पुलिस ने मामला दर्ज नहीं किया तो हरियाणा प्रदेश महिला कांग्रेस सड़कों पर उतरकर प्रदर्शन करेगी। कैमरामैन संजय के साथ अनिल कुमार, टोटल न्यूज़, चंडीगढ़।